हलो फ्रेंज विसे स्वागत एक नई वीडियो में इस वीडियो के अंदर बात करने वला हूं कि SIEM 1 और SIEM 2 में आप किस तरीके से वॉल्ट का सपोर्ट कर सकते हैं व्यूल कर सकते हैं वीडियो के अंदर यही से बात करने वला हूं और मेरे पास है Samsung के डिवाइज और Samsung के किसी भी डिवाइज में आप इसी तरीके से कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं जानते हैं कैसे करेंगे इसके लिए आपको क्या करना होगा Friends आपको इसके लिए एक features होता है जैसे कि यहाँ पे click करेंगे तो इसको enable करना पड़ेगा सेटिंग में जाना होगा इसके लिए फ्रेंस और फ्रेंस इस चैनल पर पहली बार है तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा ठीक है इसके बाद connection पे click करना है connection पे click करने के बाद आपको यहाँ पे आपको कहीं भी वियो एल्टी का support देखने को नहीं मिलता नहीं enable कर सकते हैं तो इसके लिए आपको network पे click करेंगे तो आपको vault आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ से इसको on कर सकते हैं और friends आपका SIM 1 में select नहीं हो रहा है तो क्या कीजिए आप उसको SIM 2 में SIM निकाल के लगा लिजिए आपका support करने लग जाएगा तो guys CC परकार से आप अपने phone में जो कि VOLT को enable कर सकते हैं और साथ ही साथ मैं आपको यह वाला options जो दिखता है उसको भी enable करके रखे जो बोलते data roaming जैसे कि मैंने on कर रखा है यहां पर network mode में एक चीज और बोलता हूं कि मैं आपको उपर वाले में LTE को select करके रखे जैसे कि मैंने कर रखा है और अगर आपको कुछ problem आती है गरबड होता है तो इस पर click कीजिए और इसको reset कर दीजिए और यह आपका internet काफी अच्छे से work करने लग जाए अगर internet problem कर र रखे वैसे तो मैंने बंद कर रखा है वाइफाई ओन की सलिए कर रखा है मैंने क्योंकि connect कर रखा है तो आप इसी तरीके से आप इसको भी off कर सकते हैं तो गैस कैसा लगाए वीडियो प्लीस कमेंट में जरूर पताईएगा कोई भी सवाल हो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं